नमस्कार मों सुन्धी प्यादव यो हो कारक्राम अवाज यस कारक्रम मा हमी नेपाली समाज ले बिगत लामो समय देखी भोगी रहेको दर्धनाख गटना अरुबारे कुरा गर छोँ महिला हिन्चा, दाईजो प्रथा, जातिय छुआ छुत, जस्ता बिक्रिती बिसंगती ले जरा गाडेर बसे को छा यस्ता बिक्रिती बिसंगती बिरुद्ध को कारक्रम हो अवाज देश बर रहेका हजरु पिडितरु जसले नैपोन सकेका छाइनन जसको पिडाज सुनी दिने कोहीं छाइनन जसको गाउमा मलहम लगाई दिने कोहीं छाइनन तिनै आवाज बिहिनरुको आवाज लियर कारक्रम आवाज मार्फ थामी उपवस्तित बैका छाओ संसार को जुन सुकई समाज परिवर्तन सील होंच यो परिवर्तन को समान्य नियम हो तरो समाज बदनले अधार चाहीं चाहींच त्यो अधार बने को चेतना हो हमी तेहीं अधार तयार पारने पर्यास्मा जूटे का छाओ कलाया उत्महानागर पालिका जहां जाति चुवा चुट जसता पुराना बिक्रिती बिसंगती हरूले अज्जाई पनी धेरै मानिश को जीवन मा गईरो छाप बनायर बसे को चाहींच जीवनत समुदाय को बीच मा दलित रा सिमनतकृत समुदाय हरूले चुवा चुट को भा सहनु परेको चुट कहिले अंतर जातिये बिवा गरेको निहुमा कुटपिट मात्र न बैर हत्त्याको शिकार नहीं हुने जस्ता गटना तलित समुदायले भोग्दाय आयका चन। यो नेपाली समाज को लागे कुने नवलो कुरा होई न। नेपाली समाज मा बिगत लामो समय देखी यो रही आयको छा। मुलुक जातिये छुआ छुद मुक्तर राष्ट्र गोश्ना भएको दुई दसक हुना लागे पनी जातिये छुआ छुद उन मुलान हुना सके का चैन। अज़ाई पनी जातिये छुआ छुद को गटना मा कईयो दलित हरु पिल्ची रहेक ंुमधेष परदेश चैन। मुमधेष परदेश मा दलित समुदायमा माती मुधेष परदेश के कथित उच्चा जातिले, अहिले पनी, चर्को विभेत गरेको विभिन्ना ले देखाउचा। उनी हरुले, आयोज्नागरेको भोज भतेरमा नजाने मात्र हुई नहीं .। बारा जिल्ला का सोरे स्थानिय तह मध्धे को एखो कले याउपमहानगर पालिका यो मधेश प्रदेश को मुचु हो यहां का मानिस हरू सुन्दर्तार कठिनाई संगसंगई मास दसन। यहां जातिय चुआचुत जस्ता पुराना बेक्रेती बेशंगती हरूले अजही पनी धेरै मानिसको जिबनमा गहीरो छाप बनाय रबसे को छुछु। एस जिबन्त समुदाय को बेच मा दलीत रसिमांत क्रेत मानिस हरूले चुआचुत को भार खेप्दई बासन। परेको छुछु। एक क्रूर र रुडिबादी अभ्यास जस्तले दलीत समुदाय का मानिस हरूलाई पानी का धारा र कल्बाट पानी प्यून दिदैना। भोजभतेर मा संगय बसे रखान पाउन हुन्न। तियो छेण कस्तो हला। जहां तपाईको उपस्थिती बिवाहा भोजभतेर जस्ता सामाजे किर्याकलाब मा अस्विक्रित हुन्छ। यहां कलैया उपमहानगर पालिका मा उच्च जाती का मानिस हरूले इ अपरोध हरू निरंतर लाहे का सन। दलीद हरूलाई उच्च प्रपुजाजा का समय मा पनी छुट्टा छुट्टै राखिन छुट। गरीबिले जाती ए छुआ छुट्लाई थप जटील बनाई दिये कुछ। अधिकामस दलीद परिवार हरू सार्बजनिक जमीन मा अस्थाई घर हरू मा बाचन संघर्ष गर्दै बस्चन। उनिहरू का लागी सिक्ष्या एक ताडा को सपना हो। किनकी उनिहरू का बच्चा हरूले सानई उमेर मा जिबिको पार्जन गर्न इसकुल छोडशन। कलयया उपमहानगर पालिका को ओडा नम्मर 21 मा छुआ छुटको कठोर बास्तबिक्ता स्पष्ट देखना सकिन छुट। यहां दलीत परिवार हरूले बिवने पानीको अभाब को सामना गर्शन। तिनी हरूले कल वा धारा को पहुज भन्दा परधके लिन्छन। किनबने ती धारा र कल हरू उच्च जाती का मानी सरुको स्वामित्वा पर्शन। दलीद हरु का लागे पानी का लागे गर्णुपर्ने संगर्ष अपमान साबेद भायको साब एक दलीद महिला विवाहा को चुनवती हरु बारे चर्चा करदे विवाहारु धिलो भईरो हैको कुडा गर्चिन उनिहरु संग परियाप्त दाईजो दिन पंईशा हुदेईन यहां दाईजो प्रथा अजय पनी बलियो एस्थिति मा छो रभेद भावले एसलाई अज़ा बड़ाबा दियेको छो उनिहरुलाई नरमाईलो परिस्थितिले फसा आयको छो यहां छटपर्व को समय मा पनी पुजागर्ण का लागी अलग-अलग ठाउं कायम गरिन छो दली धरुलाई उच्च जातको पंडल अथवा पुजाच्छेत्र माजान अनुमती हुदैन दली धरु अरुनै ठाउं हरुमा पंडाल बनावन बाध्य हुन्छन दली धरुको भगवान प्रतिको भक्ती कम छईन तर उनी हरुले पाउने सम्मान भने नियून तमपनी छईन यहां चुबाचु थाबी छ अबस्था परिवर्तन का लागी भोट मागदै प्रतिक ज्यागर्दै चुनाब को समय मा विभिन्ला राजनितिक पातिका मानी उम्मेद्वार हरुले भेद भावसमाप्त गर्नी र दलीत चमुदा आयलाई उन्नती दिने बासा कर्छन तर सत्ता मापुगे पसी इप्रतिक ज्याहरू बिर्शी दिन छन र उपेक्षा को चक्रलाई निरंतर चलाई रहन छन तर एसकठीनाई को बेश्मा जिड़ता छु कलाई आउपमहानगर पालीका का दलीत चमुदा आयले आखनो अधिकार का लागे लडाई जारी राखे का शन। छुवाचुत लाई अंते गर्न का लागे इअवाज हरुलाई प्रवर्धन गर्न हामी संग सामेल हुनु होस। संगई हामीले भेद भावको जंग जेर यो उनिहरुको आवाज हो। उनिहरुको आवाज अब हमीले सुनने समय आएको सा। यकोरी परिमिनाः बढ घलोग एकोरी जब हर्दन मिराम बढ घलोग अलग अलग चला है फिया है लोग है जुआ चुझा चुट यह भाग जब पात में बोला काड़ देवेला दे दी खायी बोलाई तो जाकर होने बोईठ होने बोईठ होने भोईठ होने डाय नहीं से बोल हेद और परबलम वा के भैध ये कौन पैजराना खायके अलेक हामारी खरलत बाद एक याद में ब्यक्षा आदा दीगू अगने वत्व की भैध कि एक येल उलाग खाय के अलग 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 खा कल अलग कल मने हमारी घ्षाल मने वना दीज भाहर दौसर जात वात वोचना माने अलगे बाटाबरन करे ना दी या खाय ना दी यह रोगल सवाल कथी बाटे जे हमनी आपना हाते केतनो सवर सफाई से भोज भात बनावता निशन तो में परमीन लोग खाय वाला नहीं खे लोग चुअ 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 टामान आब हमनी आलानी जमीने बानी हाँ लोग आमनी के रास्ता में चल से लिए गारी फजक शती हाँ दे मैट भायँ धे लोग आवने वोड़ आवर यह जार दे महाई खरना हम भॉव। चुवा चुट के बाद गात आई लोगे कि इंडिया मेरे के फ़ेर भाद में नेपाल में चुवा चुट भा इहे देश-पर देश के अंधोलन भयेर, तु हम देशी लोग आपे कोई लोगे का चे हम निके दलित के चुवा चुट नार इहहा हम सब एकर अग हलाए और अगा कोट लेल लखलोगा फेर बाद में छुवए छुट, हमने केम मानेल लागों। हामीले मदेशी दलित समुदायले बर्षव देखी भोगी रहेको जातिये छुवा छुट रा विभेत को कथा संगई नेपाली समाज को बास्तिव चित्रपनी हेरेव। यो देखाईये को कथा मा दलित समुदायको मुख्य उत्पिडन का रूपमा रहेको जातिये छुवा छुट रा विभेत को कथा थियो। जातिये छुवा छुट रा जातिये भेत भाव कानून को पानामा अंतिया बहे पनी हामरो बहवार बाट कीना अंतिया बहे न। कानुन में लेखियेको कुरा किना कारोनेन हुदे न? एस विशाय मा हामिले अधि भक्ता मोहन सा संकर्षंग कुराकानी गरेगा छाओ। प्रस्तुच उक्ता कुराकानी. कानुन में भक्ता माचानी कुराद लागूने गरेगा भक्ता मुदे प्रस्तुच उक्ता के भक्ता प्रस्तुच उक्ता संधे ब्लागूने वेखिया। रादची वीष्छानी परेगा जातीश Québec साथे भीष्ट फैवेश्च खाल्च भृट्प भइवाद, इत्री दुभृ अशल्रीत года, परेखने आदारस कनने लिष्टेओरी प्राभधाना क्या भष्ट तरह को नथ चसाग जातीशेयों Sabasud ह Samadine?? नहीं और कंगया च्ववाशुडյित tingो नहीं, जबने तेके मार्थ कंगाष्वायु joka मायों. बश्वाशुद नहीं कन आए छोवाय गारण चानुन, बढ़ने वीष़े मारा, राज्य हो इसे मादADE को एा दाव करते हैं जा भी नानी वानी लिए नमी पर कफंखें रहना पंडिया वात्रों पारुटीकी क् winesे लिए। को каких हैं सब्सक्रा रारी पी बात्रिशाध मातश लिए, मानचर असुत भ्वाषुत नारन जाने रकाराण। जात lacking गा corresponds fresh, तो सिर्जन बांठाल में गष्टार को भ्याख्य करिके ला है में स्पुष्यैर के और भिर्यौन दम्हें यहीं अच्छ म Brandon भेक देवार, जाहाज को कुछ कें दम्हें अच्छ को कुछ के भाई गाの बॉन्हे का भाई। तो मिल भी.. एनि यह जरुखो लीए जर्टा जर्थीयं प्रूँ में चीनर, और भाकिन सäreय जरुमान उसद्ध ही जर्ट-उधीय। आसुझा खुद्धा सुद्धता को चुद्धता को चाहिए। आम्रो एंदु दर्म को मुल्य मनेता बढ़ आए। दर्म मान्चे फ़र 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 ढंगले जनमी चाहिए। अस्तित्य को चा वरा बाना भाना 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 मैं ऐसम 메29 घरनीकम का सब्सक्राचा जुआ सले न oğlum मैं नरहीं क्या हुट प包ल्णा कर जाइके। आदिम देप्मार्चिस अमकौ ना का अचल सोब। मैं संद्ऑत में जाइके सेथी एडिशन हैना SH faculty law वहा है प्रोस्णको जबाब दीन सब्सके रिजवल्ग करणु अबढू झेलिए क्या गर्या शुआश्टा गर्ना कारवाइबिवसता लिंग में खाल्ग अबढवद्देश्टा गर्ने कारवाइब अबश्टा जिए आए शुआश्यु करने प्रताव बिभास्ता गर्णु टो श में इते ही फ्समाज चैत उप शया है Колके माशने की अन्या चैовать को? आ ही ने ने ना मननने के मार्ने कीना छाणाँा, फोलंड county अपसा को बक्यानement जात बीवस्ता उनमुलन लोस उन्मुलन वह चाना राखेर उन्मुलन गरना के लागी की गरूपन नहींने? जात बीवस्ता उनमुलन गरना झाती अबदाना झाती अंती गरना अंते गरने मनेजाना, समाज में वे जात आधारित वादे में, तेलिवी गुण चरित्र आधार्म, मानेवी शषभाव आधार्म, वे वे फ़रक अवस्थाम् ऑलांतर जात वहात वनाना अबना, साध ऐस अंते गरने राज्ये जनीति लेवनावाना, वे वे जात पता हूं वेस्टने कानुले अंतीयगरे के बर्टाइं वेवस्ता से आधर में आपूर्नी कामार किलने पितुती है मावनते गातनack иде уो जात वयस्त उन्हूलोन गातने बंदी रंगाल जात वयस्त के उनने तो आГनामीट आपराद इसती करता आज देने वीकतो है, रमागे में सफग्दीस अनौ। उन्हों पंदीन आपरण मोफ्थेता दू Campaign तो चोरी चाही संसार बरी ज्हान शगे होने चोरी गुन अपराद चेया, तौर जुनशगे गाल्मा पने होने होने है相信 बलतकार जुनशगे काल्मा पने होने, तौर चुहासुत मत रे सिमितं हैं शिमित समुदाय में आधारिए यह अरेक कालमा थिये ना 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 थिय पराइबरने साहिए ॵदो थे नामा Brilliant सोब पढूरा फिर दीन से ऐतmaत वितर में सबस्क्राइबरें, अनोर को मार्म आते नामा आतेता उन्ना संक्राइबर्या सु महानोओ थे मदा प्राइबरने साहिए तुकिन गरें हन्दरी लाग उस चैं उनमुलन वस हो, तुलो कानन को बेष्टा गड़ीज जाथि बीवेद को मुद्धा में आद में आद में आर हाँ तरह दख भी ऐलेंगो सम्षएथ जाट ने पर थेमेन कोई दोनी व्यपस्त दो रिया अधर मैक्सिममम तिन बर्सहा मिनिमम एक म कहिम से है। उन्हायगरफ ओर आधारत गान सामाछ गृप ईर्चुटम ऑधर मोशेत आधार यृत ाधार क में पजात भन्हें कानून को डाम मा शिमीत गर, कानूनी को सजाब व्यर्ष्था मात्येगर, यृत व्यर्ष्थभ व दो मन्दिर पुजा पार्थ गरने दलीत समुदारा, कि मत워서 पुजा पार्थ गरने हम देकाँ लिए रुक, पार्थ में को है, मन्दिर in पस्नमा रोक सेधार, हैं में है। गुम言 जोड़ेते हैं, तो दह करो पांले किना दृदित अः तारा जोड़ी वाले मांदिर प्रवेशकर्णा तर दृड़ा? प्युम पुञ्जचक पुजा वंदिरो प्रवर्जच इंडा prayक साने धोस्य कहा जड़ी है कोल्म लेभलान आि फोल्य मंदिर्ट है, कोल्य इसने फोल्य मंदिर्ट रुतुष, अधिकांश हिन्दुमंदिर्डर . अधिक वाम शन्दोर मांदिर मांदिर पुजा। थे हैं कोई पुजा। मांदे टार्मी कीश्ताल भुताल पसपति। को ते हम वाम बाय करते हैं। तो अनी द्ली तर प्रवेशगरन काये भुजा है। मन्दिर होंग कि अशुद्द्ध पूजाना के आदार सुद्दर अशुद्ध आपन्यान ना मैं अशुद्ध आदार सुद्ध ना कारता जलौ, क्या आई लाइ अशुद्ध दार्मिक तान हम दार्मिक कारता सुद्ध नडम्न गलए ये मों क्ढ़िया yhte। आपी देंने आवर दें सुझेन. teaching is found to be. आपी पूजाती सथुग उन्दिए आवरूट लायो वस्ट गोड़ा. ि व सुझेए, की ऑन्य मैं लाच्या अफंटी लुग इस दिए भवा listen to eskutra. अनुने, बैग्यान आदेर कारंन हीन, वंदने उओफी आदारियारा कोति econom닛 मदनाकी। उओ पतक रिषैप कोत संत हिसके आरिपनारा है, वंदने कारोन हिशतलोओने। वंदने वंदेर कारंन मेंुदने Lfy sheets आदेर करोन हिवता हिवे एप लेउनिन अगी। तर जाथी चुआ शुआशुना ब्वह गानी कारांच थान, तर रुट ले मांसी सब्टाइब शुएट मांसी ताली मातरी गर्चा थान, सभी मांसी तो अर्क उदाराद दिन युदा मैं उधान, यह पागल्ने मांसे मानन सक्षा थान, तर यह पागल्ने चुआशुना बेदले मांचे लाइ चारडा बौनमा लिवाजन गरिव। चारडा अंगबडा जल्मिंच अन्निगुरा को बैख्या गरिव। बिवाजन गरिव। चारडा बौनमा लिवाजन गरिव। परिवाजन गरिव। ऊपनिश निगें अन्निगुरा कानो बैख्या गरिव। तो आखा, तो कानने विवस्ताय है यह नियों हमने, शुद्र अर्लाई, ज असला दलित वरना चिन इन्जा, धार्मी कर्विक समाज उलाई है, शुद्र वरना चिन इन्थिए। तीशोगा बढ़ा, उनर भोइले अवस्ता, क्ये बार नाजूग्वो? przeciwafona, एक पुर्ति मसे लिए विए चांवान, तो आटो पुर्ति मेराश स्याएसर्मे से बाई। तो कंशेप्ट में दिए गौल्ट ले भने। ना मीज़ु घुत खुरांक दाओ झाए ज्याद Olima करन कारन कारन को करने लागे हो लागे हो के अटार हो ज्याद प्राइने डूपर नमैजय यह ज्याद रख्लु करण के हो कि ज्यादो मंरोट मंदुद रांजสण ज्याद लिक्ता works जात प्यवस्ता जात मान्चे को जात हुदाई ना बने रहा अभियान चलान पर चोटकरिया बन दारी धार्मिक संस्ता आले जात चाहिं बाउन जट्री वैशे शुद्र अथा दली दरु बन्चन बन्ना बन्ना तो ना बनने बन्ना बन्ना आए के लग्ता लिवस्ता बन्ना पर चैनल जोल जात को जात में दारी डारी यहें नेपाल को सम्भी धान मा न्याय, सिख्छा, स्वास्थ, रोजगार, आवास, रशुरक्छा को पनी विवस्ता गरियेको छा। नेपाली जनतालाई चाहिये को पनी एत्ती नहीं हो। तर पनी नेपाली जनता एत्ती पनी पाउने रहे नचा। यो केवल सम्विधान मा मात्र सिमिद्छा। नेपाली जनताले पाउने आपनो मौलिक अधिकार बाट बन्चित छन। राज्याले नागरिक लाई दिनु परने सेवा र सुबिदा सब्बई जती यो देशका नेतारूले नागरिक बाट खोशे र सोशे र लगे का छन। सरकारले आपनो नारब बनायको छा। सम्रिद्ध नेपाल सुखी नेपाली तर नेपाली जनता बने आज्या समयसको अनुभूति गर्न सके का छन। कहां छा सम्रिद्ध नेपाल। कुन नेपाली सुखी छन। नेताका आपना अफंत हरू, नेताका आपना अफंत हरू खुशी होला, तरह आम नागरिक बने खुशी छई नौ। अईले नेपाली जनता एक छाग खान, एक सरो लुगाल लगाउन, छोरा छोरीलाई पढ़ाउन, न सकने अवस्था बाटक गुजिरी डायेका चन। यो रिपोटेर नुहस। कलेया उपमहारनगरपालीका उडानमर स्थ्र सुराही गाउमा दलेत महिला गयादेवी राम बस्थिल। जसको जिवन गरिवी को कठोर बास्त बिक्ताले गाजी दियेको छौ। गयादेवी राम र उनका पती धेरै चुनवती हरु को सामना गरदै दिन चर्या बितित गरीर भायका चन। उनी हरु आपनो जिवन को अस्थाउंदो प्रहर माचन। उनका पती जो बिगत दस बर्ष देखी अंधो पनले ग्रसित चन। उनी इस पश्ट देखना सक्देइनन। गयादेवी राम र उनका पती दस बर्ष देखी अंधा चन। तर आपफई राम र संग काम गरना सक्दीनन अरे। उनका चोराचोरी उनी हरु बाट ताडा चन। उनी हरु संग सानो जमीन छ। तर तेसमा केबल घर मात्र अडिये को छ। उनी हरुको माचोले बनेको घर। उनी हरुको संगर्षको फिहरिस्त हो। उचेत आवास्ट्र स्वास्ते सेवाको अभावले उनी हरुको दैनी की जनाई संगर्ष सिल र अजय कठीन बनेको छा। जब घर का सदेश्य बिरामी पर्षन अउसधी र अस्पताल को खर्ष उनी हरुका लागी चुनवती को पिशाय बने दिन छा। गयादेवी राम हामीलाई भन्चिन की सरकारबाट सहयोग आवश्यक छा। उनको घर भद्गीन लागेको छा। र उनी चिकित्सा उपचार को खर्च धान्न सक्ने स्थिति माँ छाईनिन। उनी भन्चिन उनका पतिको अंधुपन लाई उपचार गन सकीन छा। तर उनी हरुसंग पहिशा छाईन। गयादेबी राम को कथा गरिबी को बिनासकारी प्रभाब को स्पष्ट प्रमाण हो। उनको आवाज ले धेर ए गरिब मानी सरुको मौन पुकार लाई जलकाई दिन छा। यस कारेक्रम ले गयादेबी को जिबन मां परिवर्तन ल्याउन आवाज उठाई रुहाई को देखते बरले बाने लगने कम जारतान गारे गड़ाई का बहुती हर बर बाहर बाग आवाज आवाज में का आख से दन लग के लाहामार हाथ हो इस्सान बाग उका को तन फित्टी कुछ ना हो खाला कि देवले तो आजम खाला अब भार बना दिलाई दूसा हम गश्शा थ मधेश प्रदेश को रिदय मा कलेया उपमहानगर पाली का अवस्तेत छो जहां संघर्ष हरू प्रतेक दिन जिवनसंग मीशियर संगसंग इहिडशन तेहां जगदेव राम पनिबस्षन जशको हालका महिना हरू क्रूर तरीका बाट चलीर भायका शन छो महिना देखी शरीर को एक पाटो पक्षगहात भायका जगदेव को जिवन गरीबी को क्रूर पकड को स्पष्ट प्रमाण हो उनको साधारन अवस्थामा चलीर भायको जिवनमा कालो चाया परी रहंता जगदेवली आफनुक था सुनाऊचन उनको आवाज फुस फुसाहाट मा सिमीत रहंच जहां प्रतेक सब्दमा निरासा को भारी भेटेंच चो महीना भई सक्यो उनी भन्चन दुख स्पष्ट उनका आखामा देखिन चन ती आसु आखाबात भरीये रखस्चन सारिरिक र मानसिक यातना का दीन हरू समझी दै उनका आसु हरू सारिरिक अवस्थाको प्रतिकिरिया मात्र होई न तर गरिबीले बाधे का अवस्था मौन चिच्याहाट पनी हुन उचित चिकित सा उपचार का लागी आवशेक साधन नहुदा उनको पक्षग हात ले उनको सरीर लाई मात्र होई न उनका आसा प्राकांग साहरू लाई पनी स्थिर पारितिन छो यो रोगलाई कसरी उपचार गरने भने रसोद्धा उनको आवाज उनको अवस्था को भारले कापी रोहयको हुन चो उनको प्रश्णमा रोहयको ती तो सत्यता हावामा पिलाऊं चो समाज ले बिर्चिए का प्रतिग्या रोछाया मा पारिये का जिवन हरू को मारमेक स्मर्ण कराउं दै जगदेब का असु हरूमा काम गरने पर निया आफ़ान छो गरिवीले जन्मायको मानविय पिडालाई हिर्न रसमर्थन गर्न समास का हर्ता कर्ता हरूलाई आग्रह छा जगदेवले जसरी भोगे का जिबन का कठोर परिक्षा हरूलाई गरिमा पुर्भक सम्भोधन गर्ने पर्यास को आपान हो कारेक्रम आवाज कलाईया उपमहानगर पालिका को एक कुना जहां अनेकाउं कथा हरूले मौन प्रस्तुती देर हैका हुन्छन हो तेहां अमना खातून को कथा पनी प्रस्तुत भईर हैको छा एक बिदवा महिला एक आमा राफन परिवार को बोज एकलेई बोखने अमना को कथा गरीबी को निर्दाई लहर बिरुद्ध को कडा संगर्ष को पथा हो हमी साथ चना छों अमनाले शुरू गर्षिन आफनो कहानी उनको आवाज सांत प्रिष्ट भुमिमा हलका कमपन का साथ निस्की रोहाईको हुँँछ सबई बेरोजगार, सबई भोका, उनका सब्दहरू हावा मा तैरी रहन छन प्रतेक अक्षर आमदानीको श्रोत नभायको परिवारलाई खुआउने बोजले भरियेको हुँँछ उनका आखामा बग्ण नसकेका आसुहरूको समुंद्र छ मृत श्रिमान का लागी उनका दोई छोरा हरू का लागी जसमद्धे एक एस कस्टलाई बुजन सा नई छ र अरको रोजगारीको खोजीमा असफल प्रयासको चोटले थकेत भायर भवतारी रहायको भेटिन छ र तीन छोरी हरू का लागी पनी जसका हासो हरू उनी हरूका अनिस्षेप भविष्यको धुमिल प्रकास मा पनी चमकीर रहायका शन। मज जेपनी गर्न तयार छू अमनाले भन्छिन आ सालाई जिबन रिखा जस्तेई समाध्देई उनका सब्द हरूमा ड्रेडड निस्षेए रिखांकेच्छ उनको कुणेई पनी कामगर्न तयार रहेको करीबेशले गरीबीले निचोरेका आत्माहरूमा कोरियेको हतास्पन लाई खुलाउंश अमना को कथा केबल बिक्तिगत संगर्षको कथा मात्र होई न यो समाज को बेवास्ता का चाया मा भयका कठोर बास्तबेगता हरूलाई प्रति बिम्भेत करने दरपण हो अईना हो आवाज हो उनको सहनसिलता ओत्प्रोध छ उनलाई सहानो भुती चाहिये कई छईन जबकी कामगर्ने रकमाउने अवश्यर को खांचो छ उनको आवाज म का लागी रगरीवी ले दबाउन ना सकने मानविय आत्मा को पहिचान का लागी वार्णाना नीकाम लेबाड़ान नाकमालन तीन को उनको बेटे बाठे साथ आदमे के परवस्ते को हमी को रहें। साथ सो बाड़ी हमें। गवार्दुगार गिर अधाक यू शुननी आरना के सवरामरा दोसर उनको माई बेना कवरला। काम लागते नहीं है। अधा जो पोड़ लिखोल बोल बहुत देह ना करेला। खराबा तीन को उक्रा बेटे बाठेवा। तीन को बेटे बाठेवा सो ला। असास बाड़ी अभी उतने बाठेवा। उक्रा कवनो रोजगार मिल जाई तो बहुत धनबाद मना। अधा गरीब पर हमनियों के देखने आर सुननिया। समयसे तो यह भा घर दुवार नहीं है। यह इतना जगा बाठेवा चारुभाई के फांट में हमनिके यह फांट बाठेवा। यह हम न campaigns के फांट हमनिके बाठेव के अगार के मीनिके फांटेवा निया। अब दुखना रए भागी अब यह भागी हम्ने तो समय से अम राई बाट है जा हमने घखर दुबार नहीं के लेका सका भी नहीं साधिना कोई नहीं कोई नहीं सब्सकता नहीं समय सही हो गल भाई कि अदवर ही पालगा से खाला, ये फाल वाली कोepend hall, तों मसाथ्पार 15, H gusto क्नि MICHAEL क нес Morning कि अंदु बंगे कृन्याची्टिन की पालवाश के ज़ भाल खून। अध्यू अदनी में जांकार अर्थी कम जूर के चलते हमने के लगा। किफ भी गर नाड बहुत ल Dwong वारी में मारी मह बालवचा सले के साधी भीया ठकलिए लोनकाःवा निसन अभन कित हाय बारे और गोसे लो thoughtisk चौ माईन सक लाड मीश पईशार लोग तेभाफा के बाड बालवचा का लग टारल तताग लोगजन तेम लोग देड़ यही आप्या्युद्टास्यूभत , रंजयिक कमाता सफुन दूरतात्स पहते हैं , बन्हेतdy अधर होई एकनलस्टास्प套ी , अधरभत के शीवße, कनोह तो नहुत फ़िवासार गला, आवास समेत बनाऊना सके नान। बनींच विवाह बनेको दुई आत्मा को मिलन हो, सिर्मान सिर्माति को संबंध हो, पर हामी एस्ता समाज निर्मान गरेगा छौ। जहां विवाह लाई दुई आत्मा को मिलन होई न, सिर्मान सिर्माति को संबंध पनी होई न, हामीले विवा लाई बैपार बनाएगा चाव। दाईजो प्रत्हा मदेश परदेश का ये ठुलो समस्य को रुप मा धेखनला सकिन्छ। ये १ 차 को शिकार मुख्य आर्थिक बिपन परिवार हुनु परेखु चाव। मदेश-परदेश का अतिकट साव। 우리 Adam कमाई हैरेर दाईजो माग छा जति धेरई पढ़ाई वा जति धेरई कमाई उत्ती धेरे नै दाईजो माग छा यो यव यवटा गरीब परिवार को लागी ठूडो चुनाउती पनी हो आउन नुहोश सबय बंदा पहिला यो रिपोर्ट हैर नुहोश कलाईया को मुझ्जुमा दाईजो प्रणालीको कछोर बास्तविक्ता धिरेईको जिबनमा कालो छाया बनी रोहन्छा यो दयादेबी राम को कथा हो जो दाईजो र सामाजिक अपेक्षाहरू को भार मा थिचिये कीछिन दयादेबी राम एक बिदवा हुन जसले आपनो एक छोरी र दोईसाना चोराहरू को हेर्चाहा गर्दै संगर्ष गरीर भायकीछिन दाईजो प्रथाले उनकी छोरी लाई अविवाहित नई राखेको छब किनकी दयाले समाजले मागेको ठूलो दाईजो दिनसक दिनन आर्थेक संगर्ष का कारण उनकी छोरी ले मात्र कक्षा दोई सम्मा अध्धेन गरीन उनले आपनी छोरी को विवाहा का लागे आवसेक दाईजो जुटाऊना सकीर भायके छईन पर यापत दाईजो बिना उनकी छोरी अविवाहित नई रहंचिन जसले उनको मन तोडिन दयाको परिवार चरम गरीबी मैं बाचीर वहाईको छ उनले आपनो परिवारलाई भोक्मरीबाच बचाऊन रेड लिए कीछिन तर तीर रेड हरुको भार निरंतर संघर्ष बनी रोहाईको छ रेड बिना उन्हीरुले भोक्मरीर अम्रितियुको सामना गर्णू पर्थिय उनकी छोरीलाई विवाहागर्ण न दियेको मात्र होई न उनिहरुको गरिवीको चक्रलाई बनी निरंत्रता दियेको छा। उनकी प्रणाली को बिनासकारी प्रभाबलाई उजागर गर्द छा। सरकार तेन कही तेना माना का परina माना परी न उनी। उनकी डर करया जाल बाठे किस्ता न बूजे सकता। किस्ता बुजने के साभा हारानी भालवानी साभाइला खायला खायला मौरा तानी सेन हाँ दुदूग बहुए नननी बहुए बालव अब्रस भावसी मौरगले कर गरजियन नाइखे में हारा जब एकमा हम वहा तॉर बाल व सवर्य काला winning हार भाभी जось होग कोई ज्या अप्वा कि बनी आरा इंट कि प्रिंद भाभीज होना झोर्डल में की पूल भाभी ज साधी का ओने गाल्सा यह का भाभी जिए हो एकनी काल जा मिल बाल जुझे कंट भाभी जसे बाभी ज पमहानगरपालिकामा योटा समुदा आये छो जसलाई दाईजो को पुरानो परमपराले अजय पनी पिडाद दिदे आयेको छो रगरीबी को छाया मा राखेको छो यो जुनिया देवी राम को कथा हो एक दलित महिला जसले दाईजो प्रथा को भारी भार संग संगर्ष गरी किछिन जुनिया देवी राम पाच संतान की आमा हुन तीन छोरी र दोई छोरा की हाल साले उनले आपनी नातिनी को विबहा करीन एक खुसीको अबसर जसलाई दाईजो को भारी आर्थिक बोजले छाया मा पारी दियो जुनिया देवी राम इंटरभ्यू मा भन छिन उनले दुलाहा पक्षलाई दोई लाख दाईजो दिनु परेको थियो साथै कपडार भाणा कुडा पनी यो परंपराले हामीलाई निक्कै थकीत बना आयको छा हामी पहिलेने संघर्ष गरी रोहाय का साउं र यो अभ्यास ले अजर गारो बना आयको छा येस गरीब परिवार मा दाईजो प्रणाली एक क्रूर सामाजिक अभ्यासो जसले उनी हरुको आर्थेक कठीनाईलाई अंश जठील बनाई दिन छ उनी हरुले थोरेई साधन का बावजूत दाईजो को ठूलो माग हरु पुरा गर्नो पर्ष तराईका गाउं हरुमा दाईजो प्रणालीले रेड को चक्रलाई निरंत्रता दिन छ जुनिया का जस्ता परिवार हरु जिबिको पार्जन गर्न संघर्ष घरीर वहाईका शन दाईजो लाई आधार्भूत आवश्यक्ता हरु भंदा प्राथमेक्ता दिन बाध्य शन जुनिया देवी राम भन्छिन यो एस्तो बोजो जस्पाता हामी उमकन सक्देई नौ। हामी रिंड लिन छौं र अजगहीरो रिंड मा पर्छौं। एदी यो अभ्ध्यास अंते भायना भने हामीले कहीलेई प्रगती देखने छौई नौ। हामरा छोरा छोरी र नाती नातीना का लागी परिवर्तन आवश्यक्ष जुनि यो जुनिया देवी र उनको आवाज हो। यो आवाज ले उनको कथालाई प्रति धोनीत करशा पर उनको परिवार मा दाईजो प्रथाले पारेको भावनात्मक र आर्थिक प्रभाबलाई किन्रमा राक्षा। इसले परिवर्तन को तत्काल आवश्यक्तालाई जोर तीन छ मने ले या उनको प्रखालाई भावनात्मक रूले उनकालाई फर आवाज वाज शावनात्मक प्रति धोनीत करशा परिवर्तन कप्र्वाण लेलाखा। कलेया उपमहानगरपाली का उडानमर 22 मा सुनिता देवी राम बस छिन एक दलीत महिला जसले दाईजो प्रथा को कठोर बास्तविक्ता संग संगर्ष गरीर भाय की छिन सुनिता के चुरी विभागर्न योग्य उमेर की भई सके की छिन तर परिवार को आर्थेक संगर्ष ले उनको भविष्यमा ठूलो चाया पारेको छ उनिहरुको घर जो पहिलेने चेती ग्रस तवस्तामा छ जसलाई मर्मत को खाचो छ उनिहरुको जमीन आपनो घर को छेत्रफल समसे मेच छ जसले उनिहरुलाई थोरे आमदानी का लागे जमीनदार को खेत्मा काम गर्न बाध्य बनाएको छ सुनिता देविराम निरास हुदै हामी संग भन्छिन उनकी छोरी हरु विबहागर्नी उमेर का भई सके तर उनि र उनको परिवार दाईजो जुटाउन शकी रुहाइका छेइनन उनिहरुको घर भदकी न लागेको छ र उनिहरु संग खेतिगर्न परियाप्त जमीन छेइनन उनिप्रश्ण गर्छिन जबाहामी बास्नानाई संगर्ष गरी रुहाइका छों दाईजो कसरी दिन पर्याप्त जमीन वा अंदानी बिना दाइजो को असोभनी यब माग असहनी यब बने को छो सुनिता देवी राम फेरी प्रस्ण गर्छिन की दाइजो दिना नसकनु के गारण उनली आपनी छोरीलाई अविवाहित राखनु परने हो उनी सरकारलाई आपनो घर बनाऊन राखनी छोरीको विवाहामा सहयोग गर्न अनुरोद करचिन उनी थपचिन, सरकारले यो फिडा रोकन दाइजो प्रथाब बंद गर्न पर छो सुनिता देवी राम को कथा दाइजो प्रणाली को बिनासकारी प्रभाब को संग रहा हो उनको आवाज ले धेरेई को फिडा जलकाउं छो यो सुनिता देवी को आवाज हो अनि हामरो जिम्मेवारी अबा हामीले सुनने र काम गर्ने समय आहेको छो हमरो बेटी सग्यान हो गेलबा हमरो आवास्ता नाइके साधी बिया करेके घर गीर गेलबा घर बनावेके हमनी के अवास्ता नाइके घाडारी ओडारी तनके बा चार भाई में चार धुर घाडारी बा हमनी के खेति बारी में पनानेики खेतों नाइखें खाली घड़ारी मातरबा हमारा बेटी हो गल बस्ता ग्यान बीया सब्सक्राइब परिवार को कथा संगई नेपाली समाज को अनुहार पनी हेर्यों यो दाइजो प्रथा जस्ता कुप प्रथाले हामरो शमाज लाई अइना देखाई दिये कोच अइनामा काल्पनिक समाज को सुन दर्ता होईना अप्राद बुजियेको र नयाय कापेको हामरो शमाज को ये थर्थता देखाईएको छा हामरो शमाज को बास्तिविक चित्र देखाईएको छा हामिले दाइजो प्रथा जातिय छुआ छुद र गरिवीको समस्या को समधान का निमती कलाया उप महानागर पालिक्या को नाथू सहासंग कुराकानी गरेका छव। प्रस्तुद्स उप्तक कुराकानी। जो छुवाच्छ खासगरी जुन रहेकोचा दलित अरुबात छुवाच्छ मानने परमपरा आज तर रहे मां धेरे बर्स पईले ठुलो समस्या करूपा रहे तर विस्तारे सिख्छा को विस्तार संगे नागरीक मां सचेतना को बिरिदी संगे यो कम हुदे गई रहे रहे चा आज पहले जुवाच्छ खाई ना तरह पने करने समाज मां अले दूर दराज के गाहर मां के यो के समस्या छण चने तर विभीन कारकरमार रुर शंचालन गरी रहे चांँ हामी एफिम बात रेडियो बात वा शूचनार परसार रहे चांँ यो शमस्या समधार गर लागी प तप्राइधा निर्मुल परनक लग नगरपाली के बिविन आपना निती कारेकर मार बनाई यह जन्चेतन आ कारेकर मारो सुचना संपिरेशन गर ने यह तप्राब हो जिए आपने जिए समाय रनक रात्मा असर पाई रहे छो तेंस कंद्म को, तो समय अश्छन भीन नाम रा स उन रहाद पर्थान धुले सम्हीया कर दो, मैंने जाघा पर्थाजी क्रमा रहें यह किको शुट है, सम्हीया सम्ही evento. वा हम जी एक वह क्म आपने पर्थान कर दो, वी आज दिन मा पर एशकर आड आड़ार मों अगाली भळणा है एकल मैला को शमाज से समधान गर्नक लागी नगर पाली के आले आपना कारेकरमहरपारी नगर्पाली क्या युण विविन किसिम युष्प मुलक ताली महर को संचालन गर्ये को लेगो च्छा और नेपाल सरकारले पनी जुन समाजी सुरक्षा के कारेकरम हरुबाट पनी उहां रुलाई संभोधन गरियेको छा जे वस एकल महीलार को जीवन सहज आपन को लागी हामीन कारेकरम गरी रहेका छाँ जाए सीप मुलख हो जाए आय मुलख हुन जाए भहत्ता को रुपा नेपाल सरकारले उपलवद गराएको तो हमीगरी रहेक छाँ कर्मा सव महारुकुरों चुधार उन्मुक रहे कुछ जीवन सुधार उन्मुक छा तरह पनी विभिन कारेकरम अज़पनी आवसेक्ता चा महारुकु लागी तो भविश्यमा आपनो सुरो साध्यन संभा भ्याय संभा आगांजीन मा नगरपली का आगाली गर ने शो पंद्र बर्ष, सोर बर्ष औनी सत्र बर्ष यो उमेर भने को हाथ मा किताब बोक्ने उमेर हो सपना बुन्ने उमेर हो, खाने खेलने उमेर हो तर आमरा देश का छोरी चेली अरू एस्ते उमेर मा परिवार को जिम्बेवारी उठाई रहे काचन आपनो ठुल ठुला सपना औनी रहर संगर ठुलो सम्झाउता गरेर परिवारी जिम्बेवारी बहन गरन बाद्ध्यवाय काचन आउनु होस सबैवन्दा पहिला आपनो सपना संगर सम्झाउता गरेका नारीहर को कथा हेरो कलईया उपमहानगर पालिका उड़ानमर बेश को गाउमा सिमा कुमारी राम को मार में कथाचा अधूरा सपना हरू र उनल्या आपनो छोरा को भविश्य बदलन चाहे को कथाचा चो जना बहिनी हरू मध्धे की एक सिमाले आपनो परिवार को संगर सलाई देखिन जहां उनका बाबु को निम्ना आमदानी सबैलाई सिक्षा प्रदान गर्न परियाप्त थिये न आर्थेक समस्य हरू ले गर्दा उनी हरू को बालले काल साने उमेर मा विवहा गरे र अंते भई दियो सिमा कुमारी राम माईक सामो भन्छिन उनका बाबुले उनलाई इसकुल पड़ाउन सक्दैन थिये अरे इसकुल नपठाउनु को कारण थियो चरम गरिबी उनले कहिले पड़ने मौका ने पाइनन तर उनले चोराको भविष्यका लागे फरक सपना देखे की छन अब आमा बने की सिमा आपनो योजनामा दिर्ड़ छिन अशिक्षा र गरिबीको चक्र तोर दै उनले आफनो चोरालाई आफुले पाउना न सकेको सिक्षा दिलाउन प्रतिग्या गरे की छन शिमा कुमारी राम भन छिन उनको चोराले आफुले जस्तो अशिक्षेत जिबन न बितावस उनी चोरालाई स्कुल पठाउन र राम रोजिबन दिन सबई कुरा गर्णे छिन सपना र देड़तामा बने को घरमा सिमा चुलाउती हरुको बिरुद्ध ललर दै छिन उनको कथा उनी हरुको समुदाय मा महिला हरुले गरेका अस्यम्ख्य बलिदान हरुको सक्तिसाले स्मरण हो र उनी हरुको चोरा चोरी का लागी बोकेको इस्थाई आसा पनी सिमा कुमारी राम को कथा एक आमा को अदम्य आत्मा को प्रमाण हो जो आपनो चोरा का लागी राम रो बाटो बनाऊना कटी बद्ध छिन उनको आबाज लाई सुन्ने समय आये को छ यो कथाले सिमा कुमारी राम को संगर्ष र आसालाई समेड़ दै बाल विबहा र गरीबी को प्रभाबलाई उजागर गरे को छ येसले हरेक मानिसलाई परिबर्तन का कार रिगर्ण का लागी ततकाल खटीना प्रेरणा दिन छ हमनी के एग बाप कम निहार बनाँ छो बहीन बानी जा तो हमनी के बाप को लगा चिवनी पका माला नीटर होवेलान तो उतना स्वक्ति नारे परहावे के कलाईया उपमहानगर पाली का उड़ा नमर 22 मा बालवी बहा को कठोर बास्तवी कता को लाम और लहरो देखना पाइन छो यो राजेस माजी को कथा हो एक यूबा जसको जिबन मा गरिवी र बालवी बहाले गहीरो रूप मा प्रभाब पारेको सब राजेस माजी अहिले 19 बर्षका भए उनले कहिले विद्धाले को कक्षा मा पाइला राखेनन गरिवीले सिक्षालीने अबसर बाच बंचेत राजेस को बाल्लेकाल पढ़न का साटो खेतमा कामगर्दई मा पित्यो उनका आमा बाबू उनको यूबा जिबन का आधार हरू राजेस सोर बर्षको हुदाने परलोक गए तीन दाजुभाई मध्धे पारिवारिक जिम्मिवारी उनका इकांध माही लाग्यो उनको यूबा कांधरूमा जिम्मिवारिको भारले नमज्जाले थीची दियो राजेसले आपनो परिवारलाई पालन अरुका खेत पारिमा काम गरे अठार बर्षको उमेरमा उनी बाल विवाहको सिकार भय यो कुरिती जसले केटा र केटी दुबाई लाई समान रुपमा प्रभावित कर्द सो राजेस माजी माईक सामु भन्चन उनी कहिलेई पढ़न पायनन रे जबकी उनका आमा बुआको म्रेतिवले सबयी थोक परिवर्तन भयो उनले भाई हरुको हिर्चाहा गर्न रब्मासन काम गर्न पर्यो अठार बर्षको कलीलो उमेरमा उनको विवाह अरको बोज भयराई दियो तर उनी भन्चन उनकी छोरीले उनलाई सक्ती दिन जीन अरे राजेस आपनी छोरीलाई आफुलेक कहिलेई पाउन नोसकेको सिक्षा दिने चहाना राग्त शन सरकारले बनायेको राजेसको घर उनको संगर्षको समंद्रमा सानो रहा थो तर राजेस आपनी छोरी का लागी गरिवी र बालविबहा को चक्र बाट मुप्त भविष्य को सपना देखशन। राजेस माजी को कथा एक मार्मिक इस्मरण हो। बालविबहा केबल केटी हरु को मुद्धा होई न। इसले केटा हरु को यूबा आवस्था, सिक्षा र सपना बात ताडा धकिली दियेको छो। यो आवाज हरु सुन्ने र यस्तुखको चक्रलाई अंतेगर्न संगय काम गर्ने समय पनी हो। कलाईया उपमहानगर पालीका उडानमर 21 को रमडिय परिवेश हरु का बेज अनेकाउं संगर्श का कथा हरुछन। यो बाल विभाजस्ता समाजेक कुरितिले मानसेक रोपमा अपरिपक रहे का तमाम अबोद बाल बालिकाले भोग्णों परेको पारिवारिक भार को कथा हो। यो तेतरी देवी माजी को गता हो, तेतरी देवी माजी, भाभोक सोर्मा आपनो नाम भंदै कुराहरू राक्सिन, की उनले तीन कक्षयासम्मा मात्र पड़ न सकिन, उनको परिवार संग खान लाउन को कमी थीओ, गरिविले उनको बालले काललाई, उनको पड़ने लेकने उम गरना सक्तियोर, खाना लाउन या पढ़ना। अहीले तेतरी एक छोरा र एक छोरी की आमा बने कीछिन। आफुले भूगनो परेको सिक्छा को अभावलाई इस्मरन गर्देउनी डेड़्ड संकल्प गर्छिन की छोरा छोरीले आफुले भोगेको जस्तो बाताबरण बेतीत करना परोस। तेतरी देवी माजी डेड़ा आवाज मा भनचिन। उनले आपना संतान हरुलाई इसकुल पठाउन सक्दो प्रियास करी रुहाय कीछिन। उनी भनचिन उनले अभधेन गर्णी अवसर बाच बंचे थुनु परेको थियो। तर अब उनले आपना संतान लाई तेही अवस्थामा पुग्णत दिने चैनन अरे। म सरकारलाई अनुरोद गर्छुकी कपी, कलम, लुगार औरु आवशेक सामगरी प्रदान सहयो गरी दियोस। येसले उनका चोराचोरीको सेक्षामा मदद करने श। बाल विवाले येस गरीबी र अज्यानताको चक्रला निरंत्रता दीर वहाई को सह। येसले बाल बाली का हरुको बाललेकाल, उनी हरुको सिक्षा र उनी हरुको संभावना लाई पनी समाप तपारी दिये को सह। ॥ा कर दिये किया निर्स गरी नई हम बाल वाचाखे परहाई यह न आ थी फिल्म को कथा थिए न यह हम्रों देस का नारी मार भूंट वहरी, देह के नारी माल भिवा के नारी माहाली भूंब्लों के नारी हरी, को एस्ता कलंकलाई अंत्य गरीनु पर छा। आउनुस नियाय र समता मुलक समाज निर्मानमा हाते मालो गरौ। आपना ठाउमा भायका एस्ता विक्रितिप विरुद्ध आवाज उठाउ। कानुन को ढखा ढख ढख ढख्याउ। र सहयक पनी गरौ। हस्ता कारेक्रम आवाज को निर्धारित समय स्वक्किये को छ और को साता हम्रो भेट फेरी पनी। हुनेहिने छ, नमस्कार।